इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि अगर आप भी अपने एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसमें मैसेज इस तरह का जब आप मैसेज एप्लीकेशन को अप टू डेट करते हैं तो पेंडिंग यहाँ पे बता रहा है पेंडिंग, तो इसका क्या सॉल्यूशन है, इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें। तो सबसे पहले तो आपको जाना है सेटिंग में और चेक कर लेना है कि सबसे पहले कि आपका जो मोबाइल है उसमें इंटरनेट है या नहीं है, इंटरनेट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या वाईफाई काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसके बाद आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जाना है SIM card and mobile network पे। इस पे जैसे जाएँगे तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि कौन सी सिम में डाटा है। इसको चेक करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है यहाँ पे ऐप्स पे, और ऐप्स पे जब जाएँगे तो आपको सेकेंड नंबर में मिलेगा मैनेज ऐप्स, और मैनेज ऐप्स में जब जाएँगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है मैसेज। तो जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे मैसेज तो यहाँ पे आपको मैसेज आ जाएगा और मैसेज एप्लीकेशन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको मैसेज फिर से आपको जाना होगा मैसेज, ये देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको इस मैसेज ऐप को क्लियर डाटा पे जाके क्लियर कैच कर देना है और एक बार फोर स्टॉप कर देना है। इसके बाद बैक आ जाना है और इसके बाद यहाँ पे टाइप करना है गूगल प्ले प्ले स्टोर। तो यहाँ पे आपको गूगल प्ले स्टोर आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, क्लियर डाटा पे जाके क्लियर कैच कर देना है, फोर स्टॉप पे जाना है, फोर स्टॉप कर देना है और यहाँ पे आपको ऐप परमिशन पे जाना है और सारी परमिशन को यहाँ से इस तरह से अगर डीने होगा सारी परमिशन को अलाउ कर देना है और यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस पे जाके इन दोनों को अनचेक करके फिर से चेक कर देंगे। और इसके बाद अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करेंगे तो ये जो है मैसेज जो है एप्लीकेशन वो आप आराम से अप टू डेट हो जाएगा, पेंडिंग नहीं दिखाएगा। इसका यही सॉल्यूशन है। अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।